Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस चैप्टर्स की Explanation नहीं देखी है तो आप देख सकते हो playlist में अवेलेबल है और playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप डायरेक्ट वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। तो जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में देखा था, हमें एक घंटे का सीन दिखाया जाता है। एक मार्शल आर्टिस्ट बोल रहा था अल्टर मास्टर कितना ज़्यादा टाइम हो गया है, क्या मतलब वो पास कर पाए, क्या उन्होंने पास कर लिया hall of cause and effect को। दूसरा बोलता है कि वेल सिर्फ दो घंटे हुए हैं, नॉर्मल मार्शल आर्टिस्ट को पाँच घंटे लगते हैं पास होने के लिए। तो एपिसोड नंबर थ्री हंड्रेड टू की स्टार्टिंग होती है। हमें वेल प्रिंसेस दिखाई देती है, वो बोलती है कि वेल इतना भी आसान नहीं था ना last hall of cause and effect को पास करने के लिए। वो टेन बोलता है हाँ। प्रिंसेस बोलती है अगर हम सेम टीम में नहीं होते तो हम लास्ट स्टेज को पास ही नहीं कर सकते, तो ये सब कुछ तुम्हारी वजह से है, शुक्रिया। पर ये बुरी बात है, मैंने अपना बेस्ट किया फिर भी हम मतलब अपने कंपेनियंस को बचा नहीं पाए। वो टेन में बोलता है कि वेल अपने आप को ब्लेम मत करो, तुम तुमने बेस्ट किया जितना तुम कर सकते थे। प्रिंसेस सोच रही होती कि well hall of cause and effect के टाइम में लकी थी कि मेरे को होटियान में मिल गया। ये सिर्फ Luo Zheng का फ्रेंड ही नहीं है, पर ये फोर गॉड कंट्रीज में भी आया था ट्रेनिंग के लिए और इसने मेरे को news सुनाई थी Luo Zheng के बारे में। मैंने मतलब रियलाइज किया कि जो फोर गॉड कंट्रीज है वो गिर गई हैं और वहाँ पे कुछ ज्यादा क्योस था जब मतलब डिवाइन सी रेल्म के मार्शल आर्टिस्ट असेंड करने लग पड़े। जो रेबल्स थे उनके पास अपॉर्चुनिटी मिल गई ताकि वो रॉयल फैमिली को मार दें और जीत जाएं। पर हुआ टाइमिंग की वजह से जो कि ऐसे पास हो रहा था फोर गॉड कंट्रीज से, जब वो ट्रेन करने लगा था तो इसने हेल्प की और किंगडम को उसकी ओरिजिनल स्टेट पे ले आया। ये प्रिंसेस बोलती है कि वेल तो मेरे लगता है हम Luo Zheng को देख पाएंगे जब हम hall of cause and effect से लीव करेंगे, मैं सच्ची मुच्ची से देखना चाहती हूँ। वो टेन बोलता है कि वेल उसकी जितनी की स्ट्रेंथ है वो डेफिनेटली पास कर पाया hall of cause and effect को, और एग्जिट जो है hall of cause and effect का वो सेम ही मेन सिटी है, तो हम वहां पे पहुंच जाएंगे। अगर वो मतलब वहां पे होगा तो हम मिल लेंगे उससे। और ऊपर से फिर सेकंड स्टेज भी तो है। प्रिंसेस बोलती है वाह ये तो ग्रेट चीज है, मैं उसे एक प्रेजेंट देना चाहती हूँ। फिर उसे भी जो मौका मिला होता है डुप्लीकेट करने का, वो अपने ब्रेसलेट को डुप्लीकेट करती है। वो टेन बोलता है ये, प्रिंसेस बोलती है मैंने सुना कि जो फाइनल रिवॉर्ड है hall of cause and effect को पास करने का वो कॉपी है, मतलब किसी भी चीज को हम कॉपी कर सकते हैं। ये मेरा फेवरेट ब्रेसलेट और मेरा वेपन भी है। अब एक आर्टिफैक्ट की तरह चेंज हो गया, मतलब मैंने इसे कॉपी कर लिया है तो मैं इसे Luo Zheng को एज अ गिफ्ट देना चाहती हूँ। वो टेन बोलता है अच्छा तो मैं भी कॉपी कर सकता हूँ ना जो मैं करना चाहता हूँ। प्रिंसेस बोलती है क्या तुमने कर लिया, चलो चलते हैं। फिर वो गेट ओपन हो जाता है। वो टेन बोलता है ठीक है। वैसे सिटी में बाहर आ जाते हैं। प्रिंसेस बोलती है कि वेल हम पहुंच गए हैं, चलो Luo Zheng को फाइंड करते हैं। वो टेनमिंग तभी मतलब आगे की तरफ देखता है, कोई दो टेल्समैन टाइप अपेयर होते हैं प्रिंसेस के ऊपर। वो टेनमिंग बोलता है हैरानी से कि ध्यान से। वो टेनमिंग अपनी sword से उन दोनों को कट कर देता है, एक बहुत बड़ी एक्सप्लोजन होती है। हुआ टियानमिंग ने प्रिंसेस को गोद में उठाया होता है। प्रिंसेस बोलती है कि वेल हुआ टियानमिंग क्या तुम मुझे पहले नीचे रख सकते हो। प्रिंसेस बोलती है कि यहाँ पे क्या हुआ अभी अभी, यहाँ पे स्पेल क्यों मतलब ट्रैप क्यों मेन सिटी में। हुआ टियानमिंग बोलता है कि मुझे याद आया कि जब हम hall of cause and effect में चले गए थे तो ऐसा लग रहा है कि रूल्स चेंज हो गया फैंटेसी बैटलफील्ड के, और जो रिस्ट्रिक्शन थी मेन सिटी के ऊपर वो निकल गई है, मतलब हटा दी गई है। ऐसा लग रहा है किसी ने मतलब एग्जिट पे प्लांट कर दिया ट्रैप को और प्लॉट करना चाहते हैं उनके अगेंस्ट में जो अभी बाहर नहीं आए हैं। तो एक मार्शल आर्टिस्ट आ जाता है, वो बोलते हैं कि एल्टर मास्टर ये Luo Zheng नहीं था जो मतलब ब्लो हुआ, ये दो और मार्शल आर्टिस्ट हैं, पर उन पर उस ट्रैप से उनको जरा भी हर्ट नहीं हुआ। जब वो इंसान होता है वेल मेरे को प्रिंस लग रहा है फोर गॉड कंट्रीज का, जिसे Luo Zheng ने वेल मजा चखाया था। वो सोच रहा होता है कि स्ट्रेंज है जो मेरे सीक्रेट टेल्समैन है वो तभी मतलब फूट जाते हैं जब वो ट्रू एसेंस को सेंस करते हैं। सुप्रीम टैलेंट जो होते हैं मेजर रेसेस के, वो भी एस्केप नहीं कर पाते। तो ये जो दो पीपल ना, ये तो एवरेज टीम से स्लो हैं, जो कि होल ऑफ कोजन इफेक्ट में गए थे, वो इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं है, तो इन्होंने मतलब बचे कैसे ये मेरे ट्रैप से। वो टाइम देखता है लोगों को, वो बोलता है ये पीपल तो सीक्रेट सेक्ट के हैं। वो सोच रहा होता है कि जो अटैक अभी अभी था वो सीक्रेट सेक्ट की मतलब टेक्निक है रीइंकार्नेशन फायर टेल्समैन, जिसमें एट्थ लेवल होता है फायलो का। वो जो अटैक उसकी पावर रेलम लॉर्ड की स्ट्राइक के इक्विवेलेंट होती है। ऐसा बोला जाता है कि फॉलो भी कर सकता है और वेल टारगेट को ऊपर लॉक कर सकता है और तभी फूट जाता है। वेल और उस तरह का टेल्समैन मतलब यहाँ पे ड्रीम बैटल फील्ड में यूज करना कुछ अजीब है। वो टेन बोलता है कि जो टेल्समैन अभी अभी यूज हुआ है वो मैजिक वेपन है सीक्रेट सेक्ट का, अगर मैं गलती नहीं कर रहा हूँ तो जो पर्सन जिसने इसे यूज किया वो आगे होगा, चल चलते हैं। प्रिंसेस बोलती है ठीक है, वो ऐसे मूव कर रहे होते हैं। प्रिंसेस बोलती है लूजू ये तुम हो? वो टेन बोलते है कौन है? प्रिंसेस बोलती है कि इसका नाम लूजू है और ये ओरिजिनली क्राउन प्रिंस था डायू किंगडम का। वो सोच रही होती है कि पहले इसने मेरे ब्रदर को ट्रिक किया हुओचन को, पर बाद में से Luo Zhang ने सिखा दिया। इसकी साउल को Luo Zhang ने डैमेज किया था, वेल चोट पहुंचाई थी उस पर और वो फिर बेहोश हो गया था। पर मेरे असेंड होने से पहले सीक्रेट सेक्ट इसको अपने साथ ले गए थे और उसे सेव कर दिया उन्होंने और इसे भी असेंड कराया। वो बोलती कि लूजू तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम क्यों ऐसे टेल्समैन को यूज कर रहे हो उनके ऊपर जो मतलब अभी whole of cause and effect को उन्होंने लीव भी नहीं किया है। ऐसे तो मतलब ड्रीम पॉइंट्स मिलेंगे मारने से, पर तुम्हारे जो मेथड्स वो कुछ ज्यादा घटिया नहीं है। लूजू बोलता है कि माई लेडी ये ड्रीम बैटल फील्ड है, ये गेम नहीं है, तो तुम कैसे बोल सकते हो कि मेरे मेथड बेकार है, ऊपर से तुम मेरे टारगेट नहीं हो, तुम ऐसे पर्सन हो जो जिसकी किस्मत खराब है कि तुम मेरे सामने आ गए। तुम्हें किसने बोला था कि सबसे लेट आना whole of cause and effect से? प्रिंसेस बोलती तुम्हारा टारगेट कौन है? लूजू बोलता है ऑफ कोर्स Luo Zhang है, उसने मेरे साल को इंजर किया था पहले, मेरे जो साल है वो बैटल स्पिरिट रेलम में रुक गई है, मैं काफी से टाइम से ट्राई कर रहा हूँ जब से मैं सेंड हुआ हूँ पर नहीं कर पा रहा। प्रीवियसली Luo Zhang का क्लैश हुआ था यहाँ पे डीमोनाइट क्लैन के सुप्रीम टैलेंट के साथ। मेरे जो सीक्रेट सेक्ट के कोलीग्स हैं उन्होंने उसे फॉलो किया था और फिर फाउंड किया कि मतलब वो whole of cause and effect में गया दोबारा, तो इसलिए मैंने टेल्समैन को यहाँ पे एग्जिट पे छोड़ दिया ताकि वो जैसे बाहर आए वो फूट जाए। बट किसे पता था कि तुम दोनों यहाँ से आओगे लास्ट में और मेरे टेल्समैन में फूट जाओगे। ये अच्छी चीज है, तो मैं ब्लेम नहीं करता कि तुमने मेरी गेम को रुइन कर दिया। प्रिंसेस बोलती है कि अगर ऐसी बात है तो मैं मैं ऐसे जाने नहीं दूंगी और गलत नहीं करने दूंगी, ऐसा नहीं करने दूंगी तुम्हें कि तुम Luo Zhang के अगेंस्ट में प्लॉट करोगे। प्रिंस बोलता है कि अगर ऐसी बात है तो मैं देखना चाहता हूँ कि तुम्हारे पास एबिलिटी है मेरे को रोकने की कि नहीं। वो अपने टेल्समैन को निकालता है और आगे की तरफ भेजता है। प्रिंसेस भी अपने फिनिक्स को निकाल लेती है और बोलती है कि सभी एक्सप्लोडिंग टेल्समैन को जला दो। वो जो फिनिक्स होता है वो अपने फायर को आगे की तरफ शूट करता है और वेल एक एक्सप्लोजन होती है। प्रिंसेस आगे की तरफ देख रही होती है। वो टेन में उसके कंधे के ऊपर हाथ रखता है और बोलता है यूनर आगे मत जाओ और उन स्पार्क्स और स्मोक्स को अवॉइड करना। प्रिंसेस बोलती है वेल क्यों? वो टेन बोलता है कि ये रीइंकार्नेशन फायर टेल्समैन को यूज कर रहा है जो स्पार्क्स ये प्रोड्यूस करता है। एक्सप्लोजन के बाद उसे टच नहीं करना होता वरना वो टारगेट को लॉक कर लेता है और नियर बाय ट्रू एसेंस को अब्सॉर्ब करता है। फिर जैसे वो टारगेट को लॉक करता है वो आसपास के ट्रू एसेंस को यूज करके दोबारा मतलब नए टेल्समैन में कंडेंस हो जाता है और उस टारगेट के पास जाके फूट जाता है और वेल मार देता है उसे। वो टेन बोलता है कि वेल ये मुश्किल होता है ब्रेक फ्री करना, क्योंकि जो स्पार्क्स होती हैं वो बहुत ज्यादा होती हैं। तो सबसे ज्यादा अच्छा इफेक्टिव वे है उसे डिस्ट्रॉय करने का वो वही है कि मतलब उस पर्सन को मारना जो कि मतलब टेल्समैन को कास्ट कर रहा है। प्रिंस बोलता है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि कोई होगा पर्सन ऐसा भी जिसके पास इतना ज्यादा नॉलेज है और जो मेरे मैजिक वेपन को अंडरस्टैंड कर पाएगा सीक्रेट सेक्ट के। पर यह भी रीजन है जिसकी वजह से मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ सकता। वो जल्दी से अटैक करने के लिए आता है हुआ टियानमिंग की तरफ। वो बोलता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम इस तरह के बेकार हाफ डिवाइन आर्टिफैक्ट को यूज कर रहे हो मेरे अगेंस्ट में, जो कि कुछ नहीं कर पाएगा मेरे आर्टिफैक्ट के अगेंस्ट में। वो टियान बोलता है कि तुम्हारी स्ट्रेंथ वर्दी नहीं है मेरी sword को निकालने के लिए जो मैंने पीछे डाली हुई है। वेल क्या बोल रहा हूँ मैं, मतलब पीठ में बांधी हुई है। वो अपने फिर टेल्समैन को यूज करता है, आगे की तरफ भेजता है। वो टाइमिंग अपनी sword से कट कर देता है और वेल ब्लास्ट। वो टाइमिंग स्पार्क से बचने के लिए पीछे की तरफ मूव करता है पर उसे स्पार्क घेर लेते हैं। प्रिंस बोलता है कि अब तुम सराउंडेड हो मेरे स्पार्क से, मैं देखना चाहता हूँ कि तुम कैसे बच पाओगे। वो टाइमिंग अपनी sword को ऊपर की तरफ उठाता है और बोलता है अल्टीमेट sword इंटेंट। वेल उसकी जो sword होती है वो हर डायरेक्शन में मूव कर रही होती है और उन सभी स्पार्क्स को कट कर रही होती है। प्रिंस सोच रहा था ये पर्सन ये अल्टीमेट sword इंटेंट को यूज कर सकता है। ये मेरा फर्स्ट टाइम मैंने देखा किसी को जो सभी स्पार्क्स को कट कर सकता है, वो भी अपनी sword से। पर चाहे ये इतना ज्यादा कैपेबल क्यों ना हो, ये मेरा ओपोनेंट नहीं है। वैसे कट कर रहा होता है। तभी वो टियानमिंग की पीठ के पीछे एक वेल स्पार्क से टेल्समैन फॉर्म हो जाता है। प्रिंसेस हैरान होती है बोलती है क्या ये रिइंकार्नेशन फायर टेल्समैन वो टियानमिंग के बैक में कैसे कंडेंस हो गया? इसने सारे स्पार्क्स को वाइप आउट नहीं कर दिया था। मेरे को याद है कि जब मतलब हम hall of cause and effect से बाहर निकले थे तो उसने एक टेल्समैन को काटा हुआ था मेरे को सेव करने के लिए, तो मेरे को लगता है कि तब उसने किसी स्पार्क को मिस कर दिया है। क्या हो सकता है कि सेम टाइम में हुआ था वो? नहीं, ऐसे तो हुआ टियानमिंग तो टेल्समैन से फूट जाएगा। प्रिंस बोलता है ओवर हो गया है। हुआ टियानमिंग की पीठ के पीछे जो टेल्समैन होता है वो फूटने वाला होता है। प्रिंसेस बोलते ध्यान से, वो अपने आगे की तरफ एनर्जी को डालती है और एक वेल टाइम लो को यूज करती है। हुआ टियानमिंग भी रुक जाता है। प्रिंसेस बोलती है कि ग्रेट है, मैंने फाइनली एक्सप्लोजन को रोक दिया, मतलब मैंने टाइम को हंड्रेड टाइम रोक दिया है। अब मेरे को बस केयरफुली टेल्समैन को निकालना ही है इसको फूटने से पहले। वो जैसे उसे रिमूव करने लगती है, जो टेल्समैन होता है वो फूटने लग पड़ता है। प्रिंसेस हैरान होती है, बोलती है ये तो स्ट्रेंज है, जो फ्लो ऑफ टाइम है वो स्पीड अप कैसे हो गया? प्रिंस बोलते हैं तुम्हें क्या लगता कि तुम्हें पता है मतलब लो ऑफ टाइम कैसे यूज करते हैं? और ऊपर से बात है कि जो लो ऑफ टाइम है तुमने इनहेरिट किया वो सीक्रेट सेक्ट के टोटम से किया हुआ है। मैंने इतने ज्यादा पांच साल अपने वेस्ट नहीं किए हैं, मैं भी अब कॉम्प्रेस कर सकता हूँ टाइम को थर्टी टाइम्स। और बात यह है ऊपर से कि जो एक्सप्लोजन है वो थोड़े टाइम में हो जाती है, तो तुम इसे बचा नहीं पाओगे। वो जैसे उसे निकाल लेती है, वो सोच रही होती है कि नहीं जो टेल्समैन वो फूटने वाला है, मैं ऐसे ही हुआ टियानमिंग को इफेक्ट नहीं होने दे सकती। वो आगे की तरफ जाती है और वेल ब्लास्ट हो जाती है उसी के साथ। वो खांसी होती है, सोच रही होती है ऐसे तो मैं हैविली ट्रेंड हूँ लो फायर में, पर जो एट्थ लेवल है वो बहुत ज्यादा मेरे लिए। तभी पीछे से वो प्रिंस जाता है और उसके वेल चेस्ट से sword को आर पार कर देता है। वो बोलते हैं कि तुम्हारे पास फायर फिनिक्स ब्लड लाइन है और तुम इतने काइंड हो कि तुम उसे हेल्प कर रहे हो, तो मैं तुम्हें मार देता हूँ वेल कम्प्लीटली ताकि मैं सेफ साइड में हूँ। वो टाइमिंग छूट जाता है टाइम लो से, वो पीछे की तरफ देखता है, वेल उसने प्रिंसेस मार ही दी होती है। वो बोलता है तुम्हें वरी करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम नेक्स्ट हो। वो हंस रहा होता है। वो टाइमिंग को गुस्सा चढ़ता है, वो अपने सिर के ऊपर एक मार्क को पेयर करता है और वो बोलता है मर जाओ। वो फिर एकदम से वेल मूव करता है, आगे की तरफ पहुंच जाता है और उसे कट कर देता है। वो सोच रहे थे पॉसिबल कैसे है, थर्टी टाइम्स मैंने स्पीड किया था लो ऑफ टाइम को, इसने अपनी sword को इतने ज्यादा फास्ट तरीके से कैसे मतलब निकाला। भाई ये बंदा कूल है, Luo Zheng से ज्यादा कूल है, चाहे कुछ भी बोल लो तुम। फिर ऐसे वो ड्रीम पॉइंट्स में कन्वर्ट हो जाता है, वो टियानमिंग उसे ऑब्जर्व कर लेता है। वो जो बाकी होते हैं सीक्रेट सेक्ट्स के, वो बोल रहे होते हैं कि चार्ज करो, रिवेंज लो अल्टर मास्टर के लिए। वो टियानमिंग पीछे की तरफ देखता है और अपना अटैक यूज करता है, extreme thunder sword intent. Thunder cover कर रही होती है उसे और वो सभी को मार देता है, वो सभी ड्रीम पॉइंट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। वो टियान बोलता है कि हु यूनर तुम, वो बोलती है कि ये ठीक है, ये सिर्फ वन टाइम डेथ है, एटलीस्ट मैं तुम्हें प्रोटेक्ट कर पाई। वो ऐसे गायब हो जाती है और सिटी में आ जाती है। वो बोलती है मैं वापस आ गई हूँ, मैं तुम्हें शुक्रिया नहीं बोल रहा है मेरे को अवेंज करने के लिए। हुआ टियान बोलता है कि चलो पहले Luo Zheng को तो फाइंड करते हैं, वो सारी सिटी में हो। सभी को आवाज सुनाई देती कि सभी ध्यान दो, जो सेकंड स्टेज है ड्रीम बैटल फील्ड का वो स्टार्ट होने वाला है। जो टॉप फिफ्टी रैंक martial artist है ग्रेट रेलम में, वो प्रिपेयर करो अपने आप को। प्रिंसेस सोच रही थी कि सेकंड स्टेज स्टार्ट होने वाला है, मैंने Luo Zheng को तो फाइंड ही नहीं किया है, पर मैं श्योर हूँ मैं नेक्स्ट स्टेज में से देख सकती है ना। फिर वो अपनी रैंकिंग को देखती है, वो सोच रही थी क्या मैं तो थर्टी सेवन्थ रैंक में थी ग्रेट रेलम में, अब मैं ड्रॉप हो गई, मैं फिफ्टी एट में पहुंच गई इतनी ज्यादा जल्दी। वेल बेचारे की किस्मत ही नहीं है। वो सोच रही थी कि मैं हाफ पॉइंट्स को हार गई, इसी की वजह से हुआ, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं टॉप फिफ्टी से बाहर निकल जाऊंगी इतने ज्यादा कम टाइम में, अब मैं क्या करूं। वो वेल कुछ नहीं बोल पा रही होती है। वो टियान बोलता है क्या हुआ तुम्हारी रैंकिंग का क्या हुआ, तुम्हारे पास इनफ पॉइंट्स है क्या टॉप फिफ्टी में होने के लिए, या फिर नहीं है क्योंकि लूजर ने ले लिए तुम्हारे पॉइंट्स। वो टियान बोलता है कि वो जो पॉइंट्स है वो इसीलिए गए क्योंकि तुमने मेरी लाइफ को बचाया है, मैं ऐसे क्यों नहीं करता, मैं अभी भी थर्टी फिफ्थ पोजीशन पे हूँ, अगर तुम मुझे मार दोगे एक टाइम तो तुम शायद फिफ्टी पे आ सकते हो। पर ये बुरी बात है कि लूजर जल्दी मर गया, वरना तुम उसके पॉइंट्स को ऑब्जर्व कर पाते और अपने भी पा पाते। प्रिंसेस बोलती है नहीं, अगर तुम मेरे को अपने हाफ पॉइंट्स दे दोगे तो तुम फिफ्टी के बाहर निकल जाओगे। वो टियानमिंग चुप होता है, वो बोलती है ये, फिर वो सोच रही होती है वो टियानमिंग ने बोला था कि वो वेल Luo Zheng को मिलना चाहता है, मैं ऐसे उसके राइट को नहीं छीन सकती हूँ क्योंकि मैं भी Luo Zheng को मिलना चाहती हूँ। मैं इस पूरे रास्ते तक इसीलिए पहुंच पाई क्योंकि हुआ टियानमिंग ने मेरी हेल्प की है। अगर Luo Zheng को पता लगेगा इसके बारे में कि मैंने अपनी स्ट्रेंथ से मतलब मैं वहां पे नहीं पहुंची तो वो भी डिसअपॉइंटेड होगा। बोलते भूल जाओ हुआ टियानमिंग, जो चांस है Luo Zheng के साथ फाइट करने का वो तुम्हारा है, मैं इस चांस को तुमसे लेना नहीं चाहती हूँ। पर अगर मेरी बात की जाए तो मैं किसी और रास्ते को फाइंड कर लूंगी Luo Zheng को मिलने के लिए अपर एलम में। वो टियान बोलता है ये वेल ठीक है। फिर उसके सामने गेट अपीयर हो जाता है, वो टियानमिंग वहां से जा रहा होता है। प्रिंसेस बोलती है हुआ टियानमिंग क्या वेल मैं एक फेवर पूछ सकती हूँ और मांग सकती हूँ? वो टियान बोलता है कि वेल पूछो। सो गाइस एपिसोड नंबर 302 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करनी भी, फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी है, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।